नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल The Musical Ecstasy पे और आज हम फिर से आपके सामने हाजिर हैं एक नए लेसन के साथ और आज हम सिखेंगे अलंकार, हन्य अलंकार संगीत का सबसे महगूर्ण अंग है यूँ कहें कि आप इसी की प्रैक्टिस से स्पीड बढ़ा सकते हैं स्वरों को समझ सकते हैं किसी भी गाने को गा सकते हैं और किसी भी धुन को आप अपने आप उसका नोटेशन निकाल सकते हैं तो आई जानते हैं सबसे पहले अलंकार होता क्या है अलंकार एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब और्नामेंट आभूशन या डेकोरेशन सजावत बोलचाल की भासा में हम कह सकते हैं कि स्वरों का डेकोरेशन ही अलंकार है और इसी पर पूरा संगीत है तो आईए सिखना शुरू करते हैं अलंकार सबसे पहले हम रिवाइज करेंगे लाष्ट क्लास में जो हमने सीखा था सारी अबबधनी सारी निदापनी सारी निदापनी निदापनी सारी करेंगे जो हम रिवाइज करेंगे लाष्ट करते हैं आज हमें अब क्या करना है एक ही की को दो दो बार हमें प्ले करना है तो सासा रेले गागा मामा पापा धाधा नीने सासा सासा नीने धाधा पापा मामा गागा आप चाहिए तो लिख सकते हैं एक बार फिर से धीरे धीरे प्ले करते हैं सासा रे रे दागर मामा पापा धधा नी नी सासा नी नी धाधा पापा मामा गागर रे रे सासा अब ये सारे फिंगर से कैसे प्ले करेंगे देखते हैं सासा रे रे गागर मामा पापा धधा नी नी सासा सासा नी नी धाधा पापा मामा गागर रे रे सासा अगर आप गाना सीख रहे हैं तो आपको दो बार प्ले करने की जरूरत नहीं है आप उतनी देर तक इसको प्रेस करके रख सकते हैं लाइब सासा रे रे गागर मामा पापा धधा नी नी सासा सासा नी नी धाधा पापा मामा गागर रे रे सासा अगर आप सिर्फ बजाने के लिए सीख रहे हैं तो आप दो बार प्ले करेंगे आप दूसरा लांग कर शारी री ग अप दूसरा लांग कर केर चिर करते हैं सारे रेगा गामा मापा पाधा धनी नीजा सानी नीधा धापा पामा गारे रेशा सारे रेगा गामा मापा पाधा धनी नीजा सानी नीधा धापा पामा मागा गारे रेशा सारे फिंगर्स के साथ कैसे प्ले करेंगे से सारे रेगा गामा मापा पाधा धनी नीजा सानी नीधा धापा पामा मागा गारे रेशा फिर से मैं वही कहूँगा अगर आप गारे तो जो की को हम दो बार पले कर रहे आप उतनी देर के लिए उसको प्रेस करके रख सकतें। दो बार अलग से प्ले करने के ज़रोद नहीं है। लेकिन अगर आप सिर्फ प्ले कर रहे हैं इंस्ट्रूमेंट तो आपको दो बार और चिरिक बदाने के लिए दोनों को रिवाइज कर लेते हैं पहला था हमारा सासा रे रे गागा मामा पापा धदा नीनी सासा सासा नीनी धदा पापा मामा गागा रे रे सासा दोसरा था हमारा सारी रे गागा मामा पापा धदा नीनी सासा सानी नीनी धदा पापा मामा गागा रे रे सासा उमीद करते हैं कि आप लोगों को आज का लेशन पसंद आया होगा और आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे अच्छे से ताकि हम अगले लेसन में दुबारा कुछ और अलंकार के साथ हम लोग मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार दन्यवाद